आरएसएस का सपना है कि 2025 में भारत देश को हिंदू राष्ट्र बनाना है। उसके लिए उन्हें जो भी प्रयास करने पड़े, जो भी हदें पार करने पड़े, वो सारी हदें पार करने के लिए आरएसएस तैयार बैठा है और उन्हीं की विचारधारा के ऊपर बीजेपी काम कर रही है। अगर बीजेपी की आप देश भर की राजनीति देखोगे तो हिंदू धर्म के इर्द गिर्द घूमते हुए नजर आती है। हिंदू मतों का ध्रुवीकरण, मुसलमान मतों का ध्रुवीकरण, दलित मतों का ध्रुवीकरण, ये सारे वोट पोलराइजेशन होते हुए हमें दिख रहा है और ये डेमोक्रेसी के लिए बहुत ज्यादा घातक है। अगर आप संविधान की बात करोगे तो संविधान में किसी भी तरह का बदलाव ना करके संविधान की हत्या करने की कोशिश की जा रही है। जैसे संविधान की जो मुख्य संस्थाएं हैं, जैसे आप मान लीजिए supreme court, parliament, election commission, इसकी विश्वसनीयता कम होती जा रही है। तो दोस्तों मुझे लगता है कि हमारे देश की डेमोक्रेसी बहुत ज्यादा खतरे में है। बीजेपी के कहने पर इलेक्शन कमीशन इलेक्शन की डेट पोस्टपोन कर रहा है। मतलब ऐसा प्रतीत हो रहा है कि इलेक्शन कमीशन को जैसे बीजेपी चला रहा है। सुप्रीम कोर्ट की जो जजमेंट आ रही है उस जजमेंट के ऊपर मैं डाउट भी नहीं कर सकता, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट पे डाउट करना यह भी गुनाह है। मतलब देखिए दोस्तों, जो भी संविधान ने हमें मुख्य संस्थाएं दी है उन सारे संस्थाओं के ऊपर बीजेपी ने कब्जा कर लिया है और उसको अपने हिसाब से चला रहे हैं। इसलिए दोस्तों कुछ लोग भारत के संविधान को बदलने की डिमांड कर रहे हैं। तो यहाँ पे भी आरएसएस का प्लान सफल हो रहा है, क्योंकि आरएसएस तो यही चाहती है कि भारत का संविधान हमको बदलना है और भारत के संविधान के जगह हमको मनुवाद को लाना है। अभी अभी उत्तर प्रदेश में इलेक्शन हुए, इलेक्शन का रिजल्ट कुछ इस तरह से था। इस रिजल्ट को देख के आपको भी दुख हुआ और मुझे भी दुख हुआ। दुख इसलिए हुआ क्योंकि बीएसपी को केवल एक सीट मिली है। अब यहाँ पे ईवीएम में गड़बड़ी हुई या फिर वोट पोलराइजेशन हुआ, अब ये कोई भी नहीं जानता। दोस्तों मुझे ऐसा लगता है कि मायावती जी को अभी एक घोषणा देनी चाहिए कि मैं धर्म परिवर्तन कर रही हूँ, क्योंकि 1956 में जब डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर जी ने धर्म परिवर्तन किया था, तब जितने लोग बाबा साहेब अंबेडकर के धर्म परिवर्तन के समारंभ में शामिल हुए थे, मुझे ऐसा लगता है कि उत्तर प्रदेश के उससे भी ज्यादा लोग इस धर्म परिवर्तन में शामिल हो गए। अगर आप ये घोषणा कर दोगे कि मैं धर्म परिवर्तन करने जा रही हूं तो इन लोगों की जमीन खिसक जाएगी, क्योंकि इनकी संकल्पना है, इनका सपना है 2025 को हमें हिंदू राष्ट्र बनाना है। और हम आपको सजेशन देना चाहते हैं Ambedkarite Observation के माध्यम से कि आप धर्म परिवर्तन की घोषणा कर दीजिए। देखिए आरएसएस और बीजेपी की सारी की सारी हेकड़ी निकल जाएगी, क्योंकि 2025 में पूरे दुनिया में ये लोग हिंदू राष्ट्र संकल्पना की चर्चा करवाना चाहते हैं। पर मुझे ऐसा लगता है अगर आप 2022 में यह घोषणा कर दोगी कि मैं 2025 में धर्म परिवर्तन करने जा रही हूं और मेरे साथ उत्तर प्रदेश की जितनी भी जनता है जो मेरे विचारों को मानती है, जो डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर के विचारों को मानती है, वो मेरे साथ बौद्ध धर्म की दीक्षा ले। मुझे लगता है ये करने पर दुनिया में हिंदू राष्ट्र की चर्चा नहीं होगी, बल्कि मायावती जी ने धर्म परिवर्तन क्यों किया उसके कारण पर चर्चा होगी। और सिर्फ भारत में ही नहीं बल्कि पूरे दुनिया में ये मैसेज जाएगा कि भारत के लोग हिंदू धर्म छोड़ के बौद्ध धर्म अपना रहे हैं, क्यों अपना रहे हैं, इस पर चर्चा होगी। और मुझे ऐसा लगता है बीजेपी और आरएसएस की हेकड़ी अगर आपको निकालनी हो तो आपको 2022 में धर्म परिवर्तन की घोषणा कर देनी चाहिए। और इस बात को मैं हिंदू धर्म का विरोध करने के लिए नहीं कह रहा हूं, बल्कि भारत में बौद्धों की संख्या केवल एक प्रतिशत है या एक प्रतिशत से भी कम है। तो जब मायावती जी बौद्ध धर्म में प्रवेश करेगी, बौद्ध धर्म स्वीकारेगी, तब इस पर भी चर्चा होगी कि भारत में बौद्धों की संख्या कितनी है, क्योंकि आज के दौर में भारत में बौद्धों की संख्या केवल एक प्रतिशत दिखाई जाती है। तो इसी बहाने बौद्धों की अवस्था क्या है, बौद्ध धर्म का आकर्षण भारत में कितना है, यह मैसेज पूरे दुनिया में जाएगा। तो 2025 में यह मैसेज पूरे दुनिया में जाना चाहिए। इसलिए मायावती जी को 2022 में ही धर्म परिवर्तन की घोषणा कर देनी चाहिए, यह मैं रिक्वेस्ट करता हूं। आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो, पहली बार आए हो, तो लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दबाकर बाजू में बेल आइकॉन पे प्रेस कीजिए ताकि आने वाले समय में आपको ऐसी ही जानकारी वाली वीडियो मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए Jai Bheem, नमो बुद्धाय।